Hello everyone, welcome to my channel. तो आज की इस वीडियो में हम यहाँ पर तीन बहुत ही सुंदर सी सूट में बैक नेक गले की डिजाइन बनाना सिखाएंगी। तो यहाँ पर मैंने पेपर पेस्टिंग ली है, इसको फोल्ड करेंगे। अब हम यहाँ पर गले की चौड़ाई नापेंगे। तो गले की चौड़ाई हम यहाँ पर रखेंगे ढाई इंच। तो ढाई इंच पर निशान लगाएंगे और यहाँ से हम गले की लंबाई साढ़े तीन इंच रखेंगे। तो यहाँ पर भी निशान लगाएंगे। इस तरह से बॉक्स बनाकर गोलाई करेंगे। अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, छः इंच पर निशान लगाएंगे और कुछ इस तरह से हम पाँच शेप में निशान लगाएंगे। और यहाँ पर हम डेढ़ इंच चौड़ी पट्टी रखेंगे। तो यहाँ पर निशान लगाएंगे और यहाँ पर नीचे की तरफ हमें कुछ इस तरह से गुलाई करना है। इस तरह से नीचे की तरफ हमें यहाँ पर पत्ती बना देंगे। और यहीं से कटिंग करेंगे। तो यहाँ पर मैंने कटिंग कर लिया है। अब हम यहाँ पर दूसरी तरफ भी कुछ इस तरह से निशान लगा लेते हैं। और दोस्तों प्लीज़ इस वीडियो को लाइक भी कर देना, क्योंकि यहाँ आप लोग लाइक करना भूल जाते हो। तो प्लीज़ इस वीडियो को ज़रूर लाइक कर देना। तो कुछ इस तरह से मैंने डिज़ाइन की कटिंग करी है। तो अब हमें यहाँ पर क्या करेंगे, सूट को लेंगे और इसको हमें उल्टी तरफ से फोल्ड करना है। फोल्ड करके हम यहाँ पर निशान लगाएंगे। तो इसकी उल्टी साइड ऊपर रखेंगे। और यहाँ पर मैंने डिज़ाइन को ब्लैक कलर के कपड़े पर चिपका लिया है। तो अब हम यहाँ पर इसको भी फोल्ड करेंगे और एक बीच सेंटर पर कट लगा देंगे। तो यहाँ पर डिज़ाइन की सीधी साइड नीचे की तरफ रखेंगे और पहले हम यहाँ पर एक सीधी सिलाई लगा लेते हैं। अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, आधी साइड में कुछ इस तरह से सिलाई लगा लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक तरफ से सिलाई को लगा दिया है। इसी तरीके से दूसरी तरफ भी सिलाई लगा देंगे। तो यहाँ पर मैंने दूसरी तरफ भी सिलाई को लगा दिया है। अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, बचे हुए कपड़े की कटिंग कर लेंगे। फिर हम यहाँ पर क्या करेंगे, छोटे-छोटे कट लगा देंगे कुछ इस तरह से। पूरे में हमें कट लगा देना है। अब हम यहाँ पर इसको सीधी तरफ से फोल्ड करेंगे। और फोल्ड करके हमें यहाँ पर दाब सिलाई लगा देनी है। पूरे में हम यहाँ पर दाब सिलाई लगा लेते हैं।
तो यहाँ पर देखिए मैंने पूरे में दाब सिलाई को लगा दिया है। देखिए आप लोग देख सकते हैं। तो अब हम यहाँ पर लेस को लेंगे। तो यहाँ पर मैंने गोल्डन कलर की लेस को लिया है। तो जो हमने दाब सिलाई लगाई है उसी के ऊपर हम यहाँ पर लेस को रखेंगे और रखने के बाद हमें सिलाई लगानी है। जिस साइज में हमने डिज़ाइन बनाई है उसी साइज में हम यहाँ पर लेस को सिलेंगे। तो यहाँ पर मैंने लेस को सिल लिया है। इसमें हमें डबल सिलाई लगा देनी है। तो इतनी डिजाइन हमारी बनकर तैयार हो गई है। अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, चौकोर पट्टी लेंगे। इसकी चौड़ाई लंबाई ढाई इंच है। अब हम यहाँ पर एक कॉर्नर से इसको तरह से फोल्ड करेंगे। बिल्कुल टाइटली हमें फोल्ड करना है। फिर हम यहाँ पर क्या करेंगे, इसको इस तरह से इकट्ठा करेंगे और यहाँ पर सिलाई लगा देंगे। इसी तरीके से हम यहाँ पर दूसरी चौकोर पट्टी को फोल्ड करेंगे और इस साइड से भी हमें फोल्ड करके सिलाई लगानी है। इसी तरीके से तीसरी पट्टी को भी फोल्ड करके हमें सिलाई लगानी है। फिर हम यहाँ पर बचे हुए कपड़े की कटिंग करेंगे अच्छे से। तो इस तरह से हमें डिजाइन को बना लेना है। अब हम यहाँ पर सूट को लेंगे और सूट के ऊपर हमें इस तरह से डिजाइन को रखना है कुछ इस तरह से, और रखने के बाद हमें सिलाई लगानी है। इसी तरीके से दूसरी डिजाइन को लेंगे तो इसको भी हमें यहाँ पर रख के सिलाई लगानी है। अब हम यहाँ पर तीसरी डिजाइन को भी सिल लेते हैं। तो इसी तरीके से हमें पूरे में डिजाइन को सिल लेना है। तो कुछ इस तरह से हमारी डिजाइन बनके आई है। अब हम यहाँ पर फिर से लेस को लेंगे और इसको हमें कुछ इस तरह से रखना है और रखने के बाद सिलाई लगा देंगे।
तो यहाँ पर मैंने लेस को सिल लिया है, इसमें हमें डबल सिलाई लगानी है। तो यहाँ पर मैंने डबल सिलाई को भी लगा दिया है और जो हमने अभी डिज़ाइन बनाई है तो उनमें हम यहाँ पर मोती को टाँकेंगे। तो सेम कलर का हमने धागा लिया है तो अच्छे से हम यहाँ पर मोती को टाँक लेते हैं। पीछे की तरफ हम यहाँ पर टाइटली नॉट लगा देंगे। तो हमने एक डिज़ाइन के ऊपर मोती को टाँक लिया है। इसी तरीके से दूसरी डिज़ाइन पर भी हम यहाँ पर मोती को टाँकेंगे और पीछे की तरफ हम इसमें नॉट लगा देंगे। अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, इसी तरीके से तीसरी डिज़ाइन के ऊपर भी मोती को अच्छे से टाँकेंगे। तो इसी तरीके से हमें पूरे में मोती को टाँक लेना है। तो यहाँ पर देखिए मैंने पूरे में मोती को टाँक लिया है और यहाँ पर मैंने कपड़े का ही बटन बनाया है। तो यहाँ पर इसको रख के सिलेंगे। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं हमारी जो गले की डिज़ाइन है वो बनकर तैयार हो गई है।
तो अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, दूसरी गले की डिजाइन बनाना सिखाएँगे। तो यहाँ पर मैंने पेपर पेस्टिंग ली है, इसको तरह से फोल्ड करेंगे। और यहाँ पर हम गले की चौड़ाई ढाई इंच रखेंगे, तो ढाई इंच पर निशान लगाएँगे। और यहाँ पर भी ढाई इंच पर निशान लगाएँगे। और यहाँ से गले की लंबाई आठ इंच रखेंगे, आधा इंच का हमारा मार्जिन हो जाएगा। अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, बॉक्स बनाकर कुछ इस तरह से गुलाई करेंगे। और एक इंच चौड़ी पट्टी रखेंगे तो यहाँ पर निशान लगा देंगे और फिर कटिंग करेंगे। तो यहाँ पर मैंने कटिंग कर लिया है, यहाँ पर दूसरी तरफ भी निशान लगा देंगे और बी सेंटर पर हमें कट लगा देना है। इसको हम कपड़े पर भी चिपका लेंगे। फिर हम यहाँ पर सूट को लेंगे और सूट को हमें सीधा रखना है और इसको फोल्ड करके यहाँ पर निशान लगा देंगे। यहाँ पर कट भी लगा देंगे। फिर हम यहाँ पर क्या करेंगे, दोनों कट को इस तरह से मिलाएंगे और यहाँ पर हमें गुलाई में सिलाई लगा देनी है। अब हम यहाँ पर इस गले की पट्टी को उल्टी तरफ से फोल्ड करेंगे और फोल्ड करके हमें सिलाई लगानी है।
तो यहाँ पर देखिए मैंने गले को तैयार कर लिया है। तो अब हम इसमें डिजाइन बनाएंगे। तो इसके लिए मैंने चौकोर कपड़ा लिया है ब्लैक कलर का। इसकी चौड़ाई लंबाई तीन इंच है। तो इसको तरह से फोल्ड करेंगे और एक बार और फोल्ड करेंगे और फिर सिलाई लगा देंगे। इसी तरीके से हम यहाँ पर दूसरी पट्टी लेंगे तो इसको भी हमें इस तरह से फोल्ड करना है और फिर सिलाई लगा देंगे। आप लोग वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें, इससे आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा कि हमने किस तरह से गले की डिज़ाइन बनाई है। तो यहाँ पर देखिए मैंने सिलाई को लगा दिया है। यहाँ पर धागे को कट कर देंगे और यहाँ से हम क्या करेंगे, छोटी-छोटी इसमें पलेटें डालेंगे और फिर सिलाई लगा देंगे। इस तरह से हमें डिज़ाइन बनानी है। फिर हम यहाँ पर दूसरी पट्टी में भी हमें कुछ इस तरह से छोटी-छोटी पलेटें डाल लेनी है और फिर सिलाई लगा देंगे। तो हमने यहाँ पर दो डिज़ाइन बना ली है। इसी तरीके से तीसरी डिज़ाइन को भी बना लेते हैं और यहाँ पर सफाई के साथ कटिंग करेंगे। तो इस तरह से हमें डिज़ाइन को बना लेना है, ठीक है। अब हम यहाँ पर सूट को लेंगे। यहाँ पर हम एक इंच चौड़ी पट्टी रखेंगे। एक इंच की पट्टी छोड़ के हम यहाँ पर डिज़ाइन को रखेंगे कुछ इस तरह से, और रखने के बाद हमें सिलाई लगानी है। फिर हम यहाँ पर क्या करेंगे, दूसरी डिज़ाइन लेंगे तो इसको भी हमें इस तरह से रखना है और रखने के बाद सिलाई लगाएंगे। आधा या एक इंच का मार्जिन छोड़ के हम यहाँ पर डिज़ाइन को रखेंगे, तभी सिलाई लगानी है। तो इसी तरीके से हमें पूरे में डिज़ाइन को सिल लेना है। तो यहाँ पर मैंने पूरे गले में डिज़ाइन को सिल लिया है। यहाँ पर सफाई के साथ कटिंग करेंगे। फिर हम यहाँ पर गले में बिल्कुल किनारे पर सिलाई लगा देंगे। तो हमने सिलाई को लगा दिया है और यहाँ पर मैंने डोरी को बनाया है, देखिए आप लोग देख सकते हैं। तो एक डोरी को लेंगे और इसको होल्ड करेंगे और इसको हमें कुछ इस तरह से रखना है और रखने के बाद सिलाई लगा देंगे। फिर हम यहाँ पर दूसरी डोरी को भी इस तरह से फोल्ड करेंगे और यहाँ पर रख के इसको सिल लेते हैं। इसी तरीके से तीसरी डोरी को भी हम यहाँ पर रखेंगे फोल्ड करके इस तरह से और फिर सिलाई लगा देंगे।
तो यहाँ पर मैंने देखिए पूरे में डोरी को भी सिल लिया है। अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, बीच में कुछ इस तरह से लेस को सिलेंगे। तो यहाँ पर मैंने गोल्डन कलर की लेस को लिया है, इसको यहाँ पर रखेंगे बीच में और रखने के बाद हमें सिलाई लगानी है। तो यहाँ पर मैंने एक सिलाई को लगा दिया है, इसमें हमें डबल सिलाई लगा देनी है। तो इतनी डिजाइन हमारी बनकर तैयार हो गई है। अब हम इसमें मोती टाँकेंगे। तो जो हमारी डोरी है वहाँ पर हम बड़ा वाला मोती टाँकेंगे इस तरह से, और जो हमने पत्ती बनाई है तो उसमें हम छोटे मोती टाँकेंगे। तो एक डोरी में हमने मोती को टाँक लिया है। इसी तरीके से दूसरी डोरी के ऊपर भी हम यहाँ पर बड़ा वाला मोती टाँक लेते हैं। यहाँ पर पीछे की तरफ हमें नॉट भी लगा देनी है कुछ इस तरह से। अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, तीसरी डोरी के ऊपर भी इस तरह से मोती को टाँकेंगे। तो इसी तरीके से हमें पूरे में मोती को टाँक लेना है। तो यहाँ पर मैंने पूरे में मोती को टाँक लिया है और जो हमारी पत्ती है तो उसमें हम क्या करेंगे, छोटा वाला मोती टाँकेंगे। इस तरह से हमें कॉर्नर पर मोती को अच्छे से टाँक लेना है। सेम कलर का धागा ही हमें लेना है। तो हमने एक पत्ती के ऊपर कुछ इस तरह से मोती को टाँक लिया है। पीछे की तरफ हम इसमें नॉट लगा देंगे और इसी तरीके से हमें दूसरी पत्ती के ऊपर भी मोती को टाँक लेना है कॉर्नर पर। तो इसी तरीके से हम पूरे में मोती को टाँकेंगे। तो इस तरह से देखिए मैंने पूरे में मोती को टाँक लिया है। देखिए कितना सुंदर सा हमारा गला बन के आया है। तो इसी तरीके से आप भी गले की डिजाइन बना सकती हैं।
अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, तीसरी गले की डिजाइन बनाना सिखाएंगे। तो यहाँ पर मैंने पेपर पेस्टिंग ली है, इसको तरह से फोल्ड करेंगे और गले की चौड़ाई नापेंगे। तो गले की चौड़ाई हम यहाँ पर रखेंगे तीन इंच। तो तीन इंच पर निशान लगाएंगे और यहाँ से गले की लंबाई नापेंगे। तो गले की लंबाई हम यहाँ पर नौ इंच रखेंगे। तो इस तरह से बॉक्स बना देंगे। फिर हम यहाँ पर क्या करेंगे, कुछ इस तरह से डिजाइन का शेप देंगे। इस तरह से हमें मटका शेप में निशान लगाना है।
और गले की पट्टी हम यहाँ पर एक इंच चौड़ी रखेंगे। तो यहाँ पर भी निशान लगा देंगे। और निशान लगाने के बाद हमें कटिंग कर देना है। तो यहाँ पर मैंने कटिंग कर दिया है। अब हम यहाँ पर दूसरी तरफ भी इस तरह से निशान लगा लेते हैं। तो हमने दूसरी तरफ भी निशान लगा दिया है। यहाँ पर हमें पत्ती शेप में निशान लगाना है कुछ इस तरह से। तो हमने निशान लगा दिया है। तो अब हम यहाँ पर कटिंग करेंगे। और दोस्तों प्लीज़ इस वीडियो को लाइक भी कर देना, क्योंकि आप लोग लाइक करना भूल जाते हो। तो दोस्तों प्लीज़ इस वीडियो को ज़रूर लाइक कर देना। तो हमने कटिंग कर दिया है। अब हम यहाँ पर इस पत्ती को यहाँ पर रखेंगे और रखने के बाद हमें यहाँ पर सेम निशान लगा देना है। और इस साइड में हम थोड़ी ज़्यादा कटिंग करेंगे और यहीं से कटिंग कर लेते हैं। तो हमने कटिंग कर लिया है। इस तरह से हमें पत्ती लगानी है। देखिए आप लोग देख सकते हैं। और ये पत्ती हम दूसरे कलर के कपड़े पर चिपकाएंगे। अब हम यहाँ पर पल्ले को लेंगे, पल्ले को सीधा रखेंगे और यहाँ पर हमें फोल्ड करके निशान लगाना है। तो इसकी सीधी साइड ऊपर रखेंगे और इसको मैंने कपड़े पर भी चिपका लिया है। साइड से मैंने फोल्ड करके सिलाई भी लगा दी है। तो दोनों कट को मिलाकर रखेंगे और रखने के बाद हमें सिलाई लगानी है। यहाँ पर मैंने सिलाई लगा दी है। थोड़ा सा कपड़ा छोड़ के बचे हुए कपड़े की कटिंग करेंगे। तो हमने यहाँ पर कटिंग कर दिया है। इसमें हमें छोटे-छोटे कट लगा देना है। अब हम यहाँ पर इस गले की पट्टी को उल्टी तरफ से फोल्ड करेंगे और फोल्ड करके हमें सिलाई लगानी है। तो यहाँ पर देखिए मैंने सिलाई को लगा दिया है। इतनी डिज़ाइन हमारी बनकर तैयार हो गई है। और यहाँ पर जो हमने पत्ती कटिंग करी थी तो इसको मैंने कपड़े पर चिपका लिया है। इसके ऊपर हम यहाँ पर इस वाले कपड़े को रखेंगे और इस पत्ती को रख के यहाँ पर हमें सिलाई लगानी है। फिर हम यहाँ पर कटिंग कर देंगे इस तरह से और इसको अच्छे से सीधा करेंगे। यहाँ पर देखिए हमारी पाइपिंग टाइप की सिलाई आई है। तो यहाँ पर हमें ऊपर की तरफ भी सिलाई लगा देनी है और यहाँ पर भी सिलाई लगा देंगे।
बचे हुए कपड़े की हम यहाँ पर कटिंग कर लेते हैं। तो हमने यहाँ पर पत्ती को बना लिया है। इसी तरीके से दूसरी पत्ती बनाई है। अब हम यहाँ पर सूट को लेंगे और इसको इस तरह से रखेंगे। और जो अभी हमने पत्ती तैयार करी थी तो इसको हमें यहाँ पर लगा लेना है। एक पत्ती को इस साइड में लगा लेंगे और लगाने के बाद हमें सिलाई लगानी है। तो पहले हम यहाँ पर रख के देख लेते हैं और यहाँ पर सिलाई लगा देंगे। आप चाहे तो पिन लगाकर भी सिलाई लगा सकती हैं। तो यहाँ पर मैंने एक पत्ती को सिल लिया है। इसी तरीके से दूसरी पत्ती भी सिल लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने दूसरी पत्ती को भी सिल लिया है और यहाँ पर मैंने डबल पट्टी ली है। इसकी लंबाई पाँच इंच है और चौड़ाई साढ़े चार इंच है। अब हम यहाँ पर साइड से सिलाई लगा देंगे। और इस साइड से भी हम यहाँ पर सिलाई लगा लेते हैं। फिर हम यहाँ पर इसको अच्छे से सीधा करेंगे। फिर हम यहाँ पर इस तरह से छोटी छोटी प्लेटें डालेंगे और यहाँ से सुई की मदद से इसको अच्छे से सिल लेते हैं। यहाँ पर इसको लपेटेंगे। और इसमें हमें अच्छे से नॉट लगा देनी है। तो इस तरह से मैंने फ्लावर बना लिया है। फिर हम यहाँ पर सूट को लेंगे और इसको सीधा रखेंगे और इस फ्लावर को यहाँ पर लगाएंगे। इस तरह से उल्टी तरफ से रखेंगे और फिर सिलाई लगाएंगे। एक तरफ से मैंने सिलाई को लगा दिया है। अब हम यहाँ पर इसी तरीके से दूसरी तरफ भी सिलाई लगा लेते हैं। तो हमने यहाँ पर फ्लावर को भी सिल लिया है और फ्लावर के बीच में हम बटन लगाएंगे। तो यहाँ पर मैंने एक चौकोर कपड़ा लिया है और इसके ऊपर हम यहाँ पर बटन को रखेंगे और कपड़े को इस तरह से इकट्ठा करेंगे और यहाँ पर हमें धागे की मदद से इसको लपेट लेना है। बचे हुए कपड़े की कटिंग करेंगे और इस बटन को हम यहाँ पर रख के टाँक लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने बटन को भी टाँक लिया है। अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, जो हमारी गुलाई है उसमें लेस सिलेंगे। तो यहाँ पर मैंने रेड कलर की लेस को लिया है, तो इसको हम यहाँ पर रखेंगे और फिर सिलाई लगा देंगे।
तो यहाँ पर मैंने सिलाई को लगा दिया है, इसमें हमें एक सिलाई और लगा देनी है। तो आप लोग देख सकते हैं हमारी जो गले की डिज़ाइन है वो बनकर तैयार हो गई है। देखिए कितनी सुंदर सी हमारी गले की डिज़ाइन लग रही है। तो उम्मीद करती हूँ कि ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी। पसंद आई है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को भी दबा दें, जिससे जो हमारी आने वाली वीडियो है वो आप लोगों को सबसे पहले मिलेगी। तो मैं मिलती हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। आखिर तक वीडियो देखने के लिए थैंक यू.